अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी बीट रूट वाइटनिंग क्रीम, जो कि हम बहुत इजीली घर पे बना सकते हैं और इसको अप्लाई करेंगे तो हमारी स्किन वाइट भी होगी और ग्लो भी आएगा फेस पे। तो बहुत ये ज़बरदस्त सी हमारी एक क्रीम रेडी हो जाएगी। सो उसको तैयार करने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो है रॉ मिल्क। रॉ मिल्क में जो है वो स्किन वाइटनिंग, स्किन को वाइटनिंग करने की जो है प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं और रॉ मिल्क हमारे लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी स्किन के लिए। कच्चा दूध जो होता है वो बहुत फ़ायदेमंद है हमारी स्किन को वाइट करने के लिए, निखारने के लिए। तो इसके साथ जो दूसरी चीज़ जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है चुकंदर का जूस, यानी कि बीट रूट जूस, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है इस क्रीम को बनाने के लिए। बीट रूट जो है वो हमारी स्किन पे पिंकिश ग्लो लेकर आएगा, हमारी स्किन को ग्लोइंग करेगा और बहुत अच्छा करेगा। उसके साथ जो थ्री थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है besan. besan हमने लेना है, या फिर आप चने की दाल को जो है वो पीस भी सकते हैं बिल्कुल बारीक सा, या फिर आप besan का इस्तेमाल करें। क्रीम को बनाने के लिए हमने करना क्या होगा कि इन तीनों चीज़ों का हमने इस्तेमाल करना है। besan है हमारे पास, besan स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन को निखारता है। बीट रूट स्किन को पिंकिश ग्लो देता है और रॉ मिल्क तो वैसे ही बहुत ज़्यादा इसके फ़वाइद हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि इस क्रीम को हम तैयार कैसे करेंगे। सो ये तीन चीज़ें जो हैं इनसे हम तैयार करेंगे। आप वीडियो को जो है वो एंड तक देखिएगा ताकि आपको ठीक से पता चल सके। सबसे पहले हमने besan लेना है, दो चम्मच हमने besan लेना है। ये मैं बता रही हूँ आपको फेस और नेक के लिए, तो मैं उतनी क्वांटिटी आपको बता रही हूँ, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अगर आप हाथों पैरों पे लगाना चाहें तो आप उसकी क्वांटिटी के हिसाब से आप लेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पे दो चम्मच besan, एक चम्मच मैंने यहाँ पे जो है वो chucandar का जूस ऐड किया है। उसके साथ मैं इसको इसमें रॉ मिल्क ऐड करूँगी। रॉ मिल्क मैं इसमें उतना ऐड करूँगी कि ये क्रीम जो है वो एक पेस्ट अच्छा सा रेडी हो जाए, बहुत ज़्यादा थिक भी ना हो और बहुत ज़्यादा लिक्विड भी ना हो कि वो फेस पे रह ही ना सके। तो ये इतना होना चाहिए कि इसकी कंटेंसिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए कि हमारे फेस पे ये स्टे भी कर सके। तो ये जो क्रीम है, जब ये इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से, उसके बाद हमने इसको फ्रिज में रखना है। ठीक है, फ्रिज में हम रखेंगे इसको फाइव टू टेन मिनट्स के लिए। उसके बाद हमने ये क्रीम लेनी है और इसको हमने अप्लाई कर देना है। ये देखें, इस तरीके से इसकी कंटेंसिटी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है और बहुत ज़्यादा लिक्विड भी नहीं है। तो ये इस तरीके से ये क्रीम तैयार हो जाती है और इसको हमने फ्रिज में रखना है दस, पाँच से दस मिनट के लिए। उसके बाद हम इसको अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो अपनी बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप फेस पे और नेक पे इसको आप लगाएं और लगाने के बाद आप इसको छोड़ दें 20 से 25 मिनट आपने इसको लगा के छोड़ना है और जब आपने फेस को वॉश करेंगे 20 से 25 मिनट इसको लगा के हमने छोड़ देना है। उसके बाद हमने फेस वॉश करना है। जब हम फेस को वॉश करेंगे तो हम देखेंगे कि हमारी स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो आ जाएगा, पिंकिश लुक आ गई। मैंने हाथ पे लगा के आपको दिखाया है, इस तरीके से हमने लगा लेना है फेस पे, नेक पे, हाथों पैरों पे, आप जहाँ दिल करें आप लगाएं। इससे आपकी स्किन एक तो वाइटन होगी, यानी कि फेस पे ग्लो आएगा, आपका कलर जो है वो थोड़ा सा फेयर होना स्टार्ट हो जाएगा इसको लगाने से, और बहुत ज़्यादा पिंकिश लुक आएगा, आपके गाल जो है वो शाइन करना स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत इसके अच्छे रिजल्ट हैं, तो इसको आप लोग ज़रूर ट्राई करें, इसको बनाएं। और जब भी इसको बनाएं तो इसको आपने जो है वो दो दिन से ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना। आपने दो दिन इसको बना के फ्रिज में रखना है, उसके बाद आप दो दिन बाद दोबारा बनाएंगे, आप वही नहीं यूज़ करेंगे। और जब भी बनाएं सबसे पहले आप फ्रिज में रखें पाँच से दस मिनट, उसके बाद आप इसको अप्लाई करें। ये देखिए मैंने हाथ पे लगा के आपको दिखा दिया, इस तरीके से आपने लगाना है और फिर आपने बीस से पच्चीस मिनट लगा के छोड़ देना है। उसके बाद हल्के हाथ से मसाज करके मुँह धो लेना है आपने। बहुत अच्छे रिजल्ट है, फेस से बहुत ज़्यादा ग्लो आता है, शाइन आती है, स्किन वाइटन होती है और बहुत साफ़ सुथरी हो जाती है। अगर छाइयाँ हैं तो वो भी ख़त्म हो जाएंगी। सो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये क्रीम एक तैयार हो जाती है, क्रीम होती है बीट रूट की, बहुत अच्छी होती है। बीट रूट इसमें इम्पॉर्टेंट है, बीट रूट नहीं होगा तो ये फिर ग्लो, पिंकिश ग्लो जो है वो आपके फेस पे नहीं आएगा। तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर आपके पास besan नहीं है तो आप चने की दाल को जो है बिल्कुल बारीक सा पीस के आप besan की तरह बना के और फिर वो इसमें ऐड कर सकते हैं, वरना तो आप जो है वो besan का इस्तेमाल करें। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।